Hello friends, welcome to my YouTube channel Ink Exam. आइए देखते हैं देशों के नए प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में ईरान के नए राष्ट्रपति कौन चुने गए हैं? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number two, Ebrahim Raisi. ये जो है ईरान के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं इब्राहिम रईसी। साठ वर्षीय इब्राहिम रईसी 2021 में ईरानी राष्ट्रपति का चुनाव इन्होंने जीता है। ईरान इब्राहिम रईसी अपने अगले चार साल के कार्यकाल के लिए अगस्त 2021 में ये जो है हसन रूहानी का स्थान लेंगे। इब्राहिम रईसी जो है ये हसन रूहानी के स्थान पर ये ईरान के राष्ट्रपति बनाए जाएंगे। ईरान की राजधानी क्या है, कैपिटल? तो यह है तेहरान। ईरान की मुद्रा क्या है, करेंसी? ईरानी तोमान। याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में आर्मेनिया देश के नए प्रधानमंत्री कौन चुने गए हैं? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, निकोल पशिनियन। ये जो है आर्मेनिया देश के नए प्रधानमंत्री Prime minister चुने गए हैं Nikol Pashinyan. Option number first सही होगा। आर्मेनिया की राजधानी क्या है, कैपिटल? तो ये एरेवान। और आर्मेनिया देश की मुद्रा क्या है, करेंसी? ये है आर्मेनियाई द्राम। आर्मेनियाई द्राम ये है आर्मेनिया की करेंसी है, मुद्रा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चोगुएल कोकला माइगा किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, माली। ये जो है चोगुएल कोकला माइगा ये माली देश के Prime minister बने हैं। ऑप्शन नंबर थ्री सही होगा। अफ्रीकी देश माली माली में सैनिकों ने विद्रोह कर दिया और देश के निवर्तमान राष्ट्रपति बाह एन दाओ और प्रधानमंत्री मोख्तार ओ आने को गिरफ्तार कर लिया गया था और इसी के चलते जो है ये चो चोगुएल कोकला माइगा को माली देश का नया प्रधानमंत्री बनाया गया है। माली देश की कैपिटल क्या है, राजधानी क्या है? तो यह है बामाको। और माली देश की मुद्रा करेंसी क्या है? तो यह है West African franc. West African franc ये माली देश की मुद्रा है, करेंसी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में इजराइल के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number three, Naftali Bennett. ये जो है इजराइल के नए Prime minister बने हैं, प्रधानमंत्री बने हैं Naftali Bennett. Option number three सही हो जाएगा। नफ्ताली बेनेट ये जो है ये इससे पहले बेंजामिन नेतन्याहू, ये जो है नफ्ताली बेनेट जो है ये बेंजामिन नेतन्याहू के स्थान पर इजराइल के Prime minister बनाए जाएंगे। और बेंजामिन नेतन्याहू वो जो थे इजराइल के लगातार 12 साल तक प्रधानमंत्री थे, तो नफ्ताली बेनेट नए इजराइल के Prime minister बनेंगे। इजराइल की राजधानी क्या है, कैपिटल क्या है? तो ये है यरूशलेम। और इजराइल की मुद्रा करेंसी क्या है? तो यह है new shekel. New shekel Israel की करेंसी है, मुद्रा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में इसाक हरजोग किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, इजराइल के। इसाक हरजोग जो है ये इजराइल के जो है नए President बने हैं इसाक हरजोग। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा। इसाक हरजोग जो है ये इजराइल के जो है ये ग्यारहवें राष्ट्रपति बने हैं, ग्यारहवें नंबर के राष्ट्रपति बने हैं इसाक हरजोग। और इजराइल की अभी बताया गया करेंसी, तो इजराइल की राजधानी क्या है? यरूशलेम। और इजराइल की मुद्रा क्या है? तो यह है न्यू सेकेल। और इजराइल की संसद का क्या नाम है? तो यह है द नेसेट. याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाल ही में इक्वाडोर देश के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number two, Guillermo Lasso. ये जो है इक्वाडोर देश के नए राष्ट्रपति President बने हैं गुइलेर्मो लासो। तो ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा। इक्वाडोर में दक्षिणीपंथी क्रिएटिंग अपॉर्चुनिटीज पार्टी के उम्मीदवार गुइलेर्मो लासो को इनको यहाँ का राष्ट्रपति चुना गया है इक्वाडोर देश का। तो ऑप्शन नंबर टू सही होगा। इक्वाडोर की राजधानी क्या है? तो यह है क्यूटो। और इक्वाडोर की मुद्रा करेंसी यह है अमेरिकी dollar, US dollar. Next question, हाल ही में नेपाल देश के दोबारा प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, केपी शर्मा ओली। ये जो है नेपाल देश के दोबारा पीएम बने हैं, Prime minister बने हैं केपी शर्मा ओली, खड़ग प्रसाद शर्मा ओली ये जो है दोबारा पीएम बने हैं नेपाल के, याद रखिएगा। नेपाल देश की राजधानी क्या है, कैपिटल क्या है? तो यह है काठमांडू। और नेपाल देश की मुद्रा क्या है, करेंसी ये है नेपाली रुपया। नेपाल जो है ये एशिया महाद्वीप में स्थित है और भारत का पड़ोसी देश है नेपाल। नेपाल भारत के पांच राज्यों को टच करता है। वो कौन-कौन से राज्य हैं? ये पश्चिम बंगाल, उत्तर प्रदेश और बिहार, उत्तराखंड, सिक्किम। नेपाल की जो सीमा लगती है नेपाल भारत, भारत से, नेपाल भारत के पांच राज्यों को छूता है, पश्चिम बंगाल, उत्तराखंड, बिहार, उत्तर प्रदेश, सिक्किम, इन पांच राज्यों को छूता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अनातोले कोलिनेट माकोसो किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, कांगो गणराज्य के है। अनातोले कोलिनेट माकोसो ये जो है कांगो गणराज्य के नए प्रधानमंत्री Prime minister बने हैं। ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा। कांगो की राजधानी क्या है? तो यह है ब्रंजाविल। और कांगो की मुद्रा क्या है, करेंसी? तो यह है कांगोली फ्रैंक। कांगोली फ्रैंक जो है, और कांगो गणराज्य जो है ये अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। और कांगो के राष्ट्रपति कौन है? तो है Denis Sassou Nguesso. Denis Sassou Nguesso जो है ये राष्ट्रपति हैं कांगो गणराज्य के, और प्रधानमंत्री ये हैं अनातोले कोलिनेट माकोसो, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निर्वासित तिब्बत सरकार के नए प्रधानमंत्री कौन बने हैं? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number two, Penpa Tsering. Penpa Tsering ये जो है ये तिब्बत सरकार के नए Prime minister बने हैं पेम्पा सेरिंग। ऑप्शन नंबर टू सही होगा। निर्वासित तिब्बत सरकार के नए प्रधानमंत्री पेम्पा सेरिंग लोबसांग संगाय, लोबसांग संगाय की ये जगह लेंगे। निर्वासित तिब्बत सरकार के गठन के लिए अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, ब्रिटेन, रूस और फ्रांस सहित 22 देशों ने मतदान, इसमें 22 देशों में मतदान हुआ था। तिब्बत जो है ये चीन का एक ऑटोनॉमस क्षेत्र है। ठीक, तिब्बत की राजधानी क्या है? तो यह है ल्हासा। और तिब्बत की मुद्रा क्या है? करेंसी यह है Chinese yuan. Next question, Pham Minh Chinh किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री, वियतनाम। ये जो है फाम मिन चिन, ये जो है वियतनाम के नए प्रधानमंत्री Prime minister बने हैं, तो ऑप्शन नंबर थ्री सही होगा। वियतनाम की राजधानी क्या है? तो ये हनोई। और वियतनाम की मुद्रा यह है वियतनामी डोंग, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वर्तमान में अमेरिका के राष्ट्रपति कौन है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, जो बाइडेन। ये वर्तमान में अमेरिका के President है, राष्ट्रपति हैं जो बाइडेन। और ये जो है अमेरिका के छियालीसवें नंबर के जो है राष्ट्रपति हैं और ये डोनाल्ड ट्रंप के स्थान पर बने हैं जो बाइडेन। और ये कमला हैरिस जो है ये भारतीय मूल की हैं और अमेरिका में जो है ये उपराष्ट्रपति हैं, याद रखिए ऑप्शन नंबर थ्री। ये जो है कमला हैरिस हैं, उपराष्ट्रपति हैं अमेरिका में। अमेरिका की राजधानी क्या है? तो यह है वाशिंगटन डीसी। और अमेरिका की मुद्रा क्या है, करेंसी यह है US dollar, American dollar. Next question, Scott Morrison किस देश के प्रधानमंत्री हैं? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही होगा, ऑस्ट्रेलिया के। स्कॉट मॉरिसन जो है ये ऑस्ट्रेलिया के Prime minister हैं। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है? कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा करेंसी क्या है? तो यह है ऑस्ट्रेलियर ऑस्ट्रेलियन डॉलर। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री कौन है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number three, Jacinda Ardern. Jacinda Ardern जो है ये न्यूजीलैंड के Prime minister हैं, तो ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा। न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है? तो यह वेलिंगटन। और न्यूजीलैंड की मुद्रा करेंसी क्या है? तो यह है dollar. Next question, Boris Johnson वर्तमान में किस देश के प्रधानमंत्री हैं? बोरिस जॉनसन, तो ये हैं ब्रिटेन के, तो ऑप्शन नंबर थ्री सही होगा, ये ब्रिटेन के यूके के प्रधानमंत्री हैं बोरिस जॉनसन। ब्रिटेन की राजधानी क्या है? तो यह है लंदन। ब्रिटेन की मुद्रा क्या है? पाउंड स्टर्लिंग। ठीक, याद कर रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, वर्तमान में शेख खलीफा बिन जायद अल नहयान किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही होगा, यूएई के, संयुक्त अरब अमीरात के जो हैं ये वर्तमान में शेख खलीफा बिन जायद अल नहयान ये संयुक्त अरब अमीरात यूएई के राष्ट्रपति हैं। संयुक्त अरब अमीरात की राजधानी करेंसी, अरे राजधानी कैपिटल ये अबू धाबी है और संयुक्त अरब अमीरात यूएई की मुद्रा करेंसी क्या है? तो यह है दिरहम। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में वर्तमान में प्रयुत चान ओचा किस देश के प्रधानमंत्री हैं? प्रयुत चान ओचा, तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, थाईलैंड के। प्रयुत चान ओचा जो है ये थाईलैंड के प्रधानमंत्री हैं। थाईलैंड की राजधानी क्या है, कैपिटल ये है बैंकॉक। और थाईलैंड की मुद्रा क्या है? ये है बाहत बाहत। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिण अफ्रीका के वर्तमान राष्ट्रपति का क्या नाम है? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही होगा, सिरिल रामफोसा। ये जो है दक्षिण अफ्रीका के वर्तमान राष्ट्रपति हैं, President हैं सिरिल रामफोसा। दक्षिण अफ्रीका की राजधानी क्या है? तो यह है प्रिटोरिया। और दक्षिण अफ्रीका की मुद्रा क्या है? तो यह है rand. Next question, Ashraf Ghani Ahmadzai वर्तमान में किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, अफगानिस्तान के। अफसर अशरफ गनी अहमद जई वर्तमान में जो है अफगानिस्तान के President हैं। अफगानिस्तान की राजधानी क्या है, कैपिटल? तो यह है काबुल। और अफगानिस्तान की मुद्रा क्या है, करेंसी? ये है अफगानी। नेक्स्ट क्वेश्चन, ली केकियांग वर्तमान में किस देश के प्रधानमंत्री हैं? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, चीन के। ली केकियांग वर्तमान में जो है ये चीन देश के ये प्रधानमंत्री हैं ली केकियांग। और राष्ट्रपति कौन है वहाँ के, चीन के? तो वह है शी जिनपिंग, राष्ट्रपति शी जिनपिंग हैं। ली केकियांग ये प्रधानमंत्री हैं। चीन की राजधानी क्या है? तो ये है बीजिंग। और चीन की मुद्रा करेंसी युआन है। ये रेन मिनबी जो है ये चीनी गणराज्य की आधिकारिक मुद्रा है, रेन मिनबी ये चीनी गणराज्य की आधिकारिक मुद्रा है। यह चीन में विधिमान्य मुद्रा है, लेकिन यह हांगकांग और मकाओ में नहीं है मान्य। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शेख हसीना वर्तमान में किस देश की प्रधानमंत्री हैं? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही होगा, बांग्लादेश। शेख हसीना वर्तमान में जो है ये बांग्लादेश की Prime minister हैं, ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा। बांग्लादेश की राजधानी क्या है? तो यह ढाका। बांग्लादेश की मुद्रा क्या है? तो यह है टका। नेक्स्ट क्वेश्चन, इमैनुअल मैक्रो वर्तमान में किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर थ्री सही हो जाएगा, फ्रांस के। इमैनुअल मैक्रोन जो है वर्तमान में ये फ्रांस के राष्ट्रपति हैं, President हैं, ऑप्शन नंबर थ्री सही होगा। फ्रांस की राजधानी कैपिटल क्या है? तो यह है पेरिस। और फ्रांस की मुद्रा क्या है? यूरो। नेक्स्ट क्वेश्चन, जेयर बोल्सोनारो वर्तमान में किस देश के राष्ट्रपति हैं? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही होगा, ब्राजील के। जेयर बोल्सोनारो जो है वर्तमान में ब्राजील के राष्ट्रपति हैं। ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा। ब्राजील की राजधानी क्या है? तो यह है ब्रासीलिया। और ब्राजील की मुद्रा करेंसी यह है ब्राजा, ब्राजीली रियाल। नेक्स्ट क्वेश्चन, एंटोनियो कोस्टा वर्तमान में किस देश के प्रधानमंत्री हैं? एंटोनियो कोस्टा। तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही होगा, पुर्तगाल के। एंटोनियो कोस्टा पुर्तगाल के जो है Prime minister हैं। पुर्तगाल की राजधानी क्या है? तो यह है लिस्बन। और पुर्तगाल की मुद्रा क्या है? यूरो है। Next question, Lyonchen Tshering Tobgay वर्तमान में किस देश के प्रधानमंत्री हैं? तो इस क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा, भूटान के। लियोन लियोन चेन सेरिंग तोबगे जो है ये वर्तमान में भूटान के Prime minister हैं। भूटान की राजधानी क्या है? कैपिटल ये है थिम्पू। और भूटान की मुद्रा न्यू गुलट्रम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्तमान में जापान के प्रधानमंत्री कौन है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number two, Yoshihide Suga. Hide होगा यहाँ पे, योशिहिदे सुगा जो है ये जापान के Prime minister हैं। ऑप्शन नंबर टू सही हो जाएगा। जापान की राजधानी क्या है? तो यह है टोक्यो। और जापान की मुद्रा करेंसी क्या है? येन है जापान की। नेक्स्ट क्वेश्चन, महिंद्रा राजपक्षे वर्तमान में किस देश के प्रधानमंत्री हैं? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर फर्स्ट, श्रीलंका के। महिंद्रा राजपक्षे ये वर्तमान में जो है श्रीलंका के प्रधानमंत्री हैं, Prime minister हैं। और श्रीलंका के जो हैं ये राष्ट्रपति कौन है? तो ये हैं गोताबाय राजपक्षे। Prime minister हैं महिंद्रा राजपक्षे। और राष्ट्रपति President कौन है? तो वो है गोताबाय राजपक्षे श्रीलंका के। श्रीलंका की दो राजधानियां हैं। श्रीलंका की एक राजधानी प्रशासनिक केंद्र यह है श्री जयवर्धने कोटे। श्रीलंका की जो है प्रशासनिक राजधानी है वो है श्री जयवर्धने कोटे। और श्रीलंका की वाणिज्यिक राजधानी है कोलंबो। श्रीलंका की मुद्रा क्या है? करेंसी श्रीलंकाई रुपया। ठीक, याद रखिएगा दोस्तों। अगर यह वीडियो आप लोगों को पसंद आता है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करिए, जिससे सही समय पे आपको नोटिफिकेशन प्राप्त होता रहे। तो चलिए मिलते हैं एक नए वीडियो में। Thank you.